तो इस वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे विद्युत मोटर के बारे में। जी हाँ, आज हम लोग बात करेंगे विद्युत मोटर के बारे में, इसकी संरचना क्या होती है, इसका सिद्धांत क्या होता है और सबसे बड़ी बात कि पेपर में ये क्वेश्चन किस किस प्रकार से आ सकता है। बच्चों को लगता है कि लॉन्ग क्वेश्चन में आता है, इसका कोई शॉर्ट क्वेश्चन नहीं आ सकता है, लेकिन आपको बता दें ये शॉर्ट में भी आ सकता है। कैसे आ सकता है, इन्हीं सब की बात आज की इस क्लास में हम लोग करेंगे। तो बिना देर किए हुए क्लास को शुरू करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि विद्युत मोटर आखिर क्या है। तो उससे पहले आपको बताना चाहेंगे, मैं हूं Shivam_Dwivedi और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल GYANODAY ke guru ji। चलिए शुरू करते हैं विद्युत मोटर के साथ। विद्युत मोटर, पहली लाइन लिखी है, विद्युत मोटर एक ऐसी युक्ति है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है। यही आता है आपका बहुविकल्पी क्वेश्चन कि विद्युत मोटर एक ऐसी युक्ति है, और फिर ऑप्शन में दिया होता है कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलना, साथ ही साथ कह देंगे रासायनिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलना। ऐसे बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने रखे होते हैं, लेकिन आपको टिक क्या करना होता है, आपको ध्यान देना होता है कि ये विद्युत ऊर्जा को चेंज करती है किसमें, यांत्रिक ऊर्जा में। अब मान लीजिए कि आपको ये अपनी डेली लाइफ से जोड़ना हो कि कैसे। देखिए, आपके घर में पंखा लगा होता है और पंखे में मोटर लगी होती है। जब आप उसको विद्युत देते हैं तभी वो यंत्र घूमना शुरू करता है। इसका ये मतलब हुआ कि विद्युत ऊर्जा वो लेता है और हमें यांत्रिक ऊर्जा वो देता है। समझ गए बात को। और देखिए, आपके घर में समरसेबल लगा होता है, मोटर उसमें भी बंधी होती है। आपके घर में पंखा हो गया, समरसेबल हो गया, मिक्सर जूसर जो ग्राइंडर आते हैं उनमें भी क्या लगी होती है, मोटर लगी होती है। और जब तक आप उसको विद्युत नहीं देते हैं तब तक वो यंत्र काम नहीं करता है। इसका मतलब ये हुआ कि वो विद्युत ऊर्जा लेता है और हमें यांत्रिक ऊर्जा देता है। विद्युत जनित्र जस्ट इसी का अपोजिट है, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। अभी देखिए ध्यान से, इसका सिद्धांत क्या है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इसका सिद्धांत क्या है। पेपर में ये अलग से क्वेश्चन आ जाता है कि सिद्धांत क्या है। पहले हम आपको बता दें कि आप इसका यहाँ पर एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम लोग देखें सबसे पहले इसको कैसे पढ़ेंगे। हम लोग सबसे पहले इसकी पढ़ेंगे सिद्धांत के बारे में, फिर पढ़ेंगे संरचना के बारे में, और फिर पढ़ेंगे कार्य विधि के बारे में, और फिर पढ़ेंगे इसके उपयोग के बारे में। मतलब चार पार्ट में ये आपकी विद्युत मोटर आज हम कंप्लीट करेंगे। इसका सिद्धांत क्या है, देखिए, यह विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित है। मतलब विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं इसमें चुंबक का रोल होता होगा, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। ये डायग्राम कैसे बनेगा सब बात करेंगे हम लोग।
फिर देखिए, जब किसी धारावाही कुंडली को किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तब उस पर एक बल युग्म कार्य करता है। देखिए बल युग्म, अभी युग्म का क्या मतलब है बताएंगे। इस बल की दिशा फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार ज्ञात की जाती है। होता क्या है कि एक आयताकार कुंडली होती है जो कि आपको यहाँ पर ये दिख रही है, ये एक आयताकार कुंडली है। ठीक इसी प्रकार से आयताकार कुंडली ऐसे होती है। इस कुंडली को हम लोग करते क्या है, एक चुंबक रखते हैं और उस चुंबक के बीचों बीच में इसे रख देते हैं। और चुंबक में दो ध्रुव होते हैं, एक होता है नॉर्थ और दूसरा होता है साउथ। नॉर्थ को हम लोग कहते हैं उत्तरी ध्रुव और साउथ को कहते हैं दक्षिणी ध्रुव। इतनी बात समझ में आ गई। अब इस कुंडली को जैसे ही हम चुंबक के बीचों बीच रखते हैं, इस पे क्या करेगा, एक बल युग्म कार्य करेगा। मैंने युग्म क्यों कहा, क्योंकि देखिए जब ये इसका ये अभी मैं बहुत अच्छे से बताने वाला हूं आपको। आप देखिए जब ये हिस्सा इधर जा रहा हो तो इसका मतलब इस पे कोई बल लग रहा है जो इसको नीचे की ओर ले के जा रहा है, जबकि इस पे कोई बल लग रहा है जो इसको ऊपर की ओर लेकर आ रहा है। इसलिए हमने यहाँ पर बल युग्म लिखा है। समझ गए बात को। तो देखिए इस कुंडली को जैसे ही रखा, कहाँ रखा, चुंबकीय क्षेत्र में, मतलब चुंबक के क्षेत्र में रखा। और चुंबक का क्षेत्र मतलब जो चुंबक के आसपास का क्षेत्र होता है उसे चुंबकीय क्षेत्र कहते हैं। तो जैसे ही मैंने जब किसी धारावाही कुंडली, धारावाही मतलब जिसमें धारा बह सके, जब किसी धारावाही कुंडली को किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उस पर एक बल युग्म कार्य करता है, उस पर एक बल कार्य करता है। और इस बल की दिशा कैसे ज्ञात की जाएगी, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार। क्योंकि मैंने आपको बता रखा है कि अगर बल की डायरेक्शन को फाइंड करना हो चुंबक वाले चैप्टर में, बल की दिशा को फाइंड करना हो, बल की दिशा को ज्ञात करना हो, तो फिर हमें बाएं हाथ का यूज़ करना है। तो बाएं हाथ का नियम किसका नियम है, फ्लेमिंग का नियम है। इसलिए मैंने यहाँ लिख रखा है इस बल की दिशा फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम द्वारा ज्ञात की जाती है। पेपर में ये भी आता है आपके क्वेश्चन कि विद्युत मोटर किस सिद्धांत पर आधारित है, उस सिद्धांत को लिखिए और उस सिद्धांत में जो उसका नियम है बल की दिशा को ज्ञात करने के लिए वो नियम भी बताइए। इसलिए आप इसे अंडरलाइन कर लीजिएगा या ब्लैक पेन से लिख लीजिएगा कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम पर यह आधारित है, याद रखिएगा। उम्मीद है सिद्धांत आपको समझ में आ गया। सिंपल सी बात है कि विद्युत चुंबकीय जो है प्रभाव के आधार पर आधारित है ये, और जब किसी कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उसके ऊपर एक बल कार्य करने लगता है और इस बल के कारण ही जो, जो हमारी कुंडली होती है वो घूमने लगती है। इसका मतलब आपका सिद्धांत तो कंप्लीट हो गया। अब उसके बाद संरचना, संरचना क्या होती है, संरचना का मतलब कौन-कौन से पार्ट इसमें यूज़ होते हैं। फिलहाल तो इसमें बहुत सारे पार्ट हैं, पर हम बेसिक चार पार्ट्स की बात करेंगे और वो चार पार्ट ही आपको एग्जाम में लिखने हैं, वही पूछे जाते हैं। शुरुआत करेंगे संरचना में क्षेत्र चुंबक के बारे से।
बारे में। क्षेत्र चुंबक होता क्या है? क्षेत्र चुंबक एक शक्तिशाली चुंबक होता है, बहुत पावरफुल चुंबक होता है, जिसके दो ध्रुव होते हैं। एक ध्रुव होता है उत्तरी ध्रुव और एक होता है दक्षिणी ध्रुव। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि एक चुंबक हो गया और इस चुंबक का एक ध्रुव जो है हमारा नॉर्थ है, दूसरा ध्रुव क्या है, साउथ है। इसके बीच में ही कुंडली को रखा जाता है, समझ गए। फिर देखिए ध्यान से, आर्मेचर। अब ये आर्मेचर क्या है? जानबूझकर मैंने यहाँ पर आर्मेचर लिख रखा है क्योंकि देखिए आर्मेचर एक ऐसी आयताकार कुंडली होती है जिसमें तांबे के बहुत अधिक फेरे होते हैं। मतलब कि जो आपको यहाँ पर ये कुंडली दिख रही है इसमें बहुत सारे तांबे के तार के फेरे क्या किए गए होंगे, लपेट लपेटे गए होंगे। अब पेपर में जैसे ही आर्मेचर लिख के आता है बच्चा सोचता है ये आर्मेचर है क्या। आर्मेचर आर्मेचर एक ऐसी आयताकार कुंडली होती है जिसमें तांबे के बहुत सारे तार के फेरे लपेटे होते हैं। तो उम्मीद है आपको आर्मेचर समझ में आया होगा। अब देखिए, यह नर्म लोहे की क्रोड पर तार को लपेटकर बनाई जाती है। कुंडली नर्म लोहा लेते हैं, जैसा कि मान लीजिए ये है। अब इसके ऊपर तार को लपेट देंगे और इसको हम लोग बाहर निकाल लेंगे, तो जो बचेगी वो क्या कहलाएगी, कुंडली। कुछ इस प्रकार से आयताकार होती है, आप देख सकते हो ये आयत के आकार की है, ठीक है। तो इसमें क्या है, तार बहुत सारे लपेटे होते हैं। अब उसके बाद लपेटने के बाद इसको ऐसे रख दिया जाता है, तो ये आर्मेचर हो गया। एक एक पॉइंट अच्छे से समझाया जाएगा आपको, तो उम्मीद है आर्मेचर समझ में आया होगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, विभक्त वलय। एक होता है विभक्त वलय और एक होता है सर्पी वलय। एक विभक्त वलय और एक होता है सर्पी वलय। अब देखिए यहां पर है विभक्त वलय। विभक्त वलय और सर्पी वलय में क्वेश्चन में डिफरेंस भी पूछ लिया जाता है। तो जब हम लोग पढ़ेंगे विद्युत जनित्र को, वहां पर सर्पी वलय को पढ़ेंगे, ठीक है। तो विभक्त वलय पहले तो समझ लो होता क्या है। एक छल्ला होता है, छल्ले का मतलब समझते हो ना, वलय, रिंग। वलय को इंग्लिश में रिंग कहते हैं। उस रिंग को बीच से काट दिया जाता है। जैसे कि आपने कभी आप चक्की पे गए होंगे, या आप मान लीजिए चक्की पे नहीं गए हैं, कहीं पर आप मान लीजिए आपके पास घर में गाड़ी है, इधर से ऐसे और इधर से ऐसे, इसको दबोचे रखने के लिए एक रिंग की ज़रूरत पड़ती है, तो ऐसे वो रख दिया जाता है और ऐसे रख दिया जाता है। इसलिए बीच में ये क्या होता है, एक्सल होता है, इसको एक्सल बोलते हैं। इसके इधर और इधर दो वलय लगे होते हैं जिन्हें विभक्त वलय कहते हैं। ये विभक्त वलय का काम क्या होता है, वायर इन्हीं से जुड़ा होता है, याद रखिएगा, वायर इन्हीं से जुड़ा होता है और साथ ही साथ ये वलय क्या होते रहते हैं, घूमते रहते हैं। मतलब कभी ये वलय यहाँ जाएगा और कभी ये वलय यहाँ आएगा। कैसे जाएगा, कैसे होगा, ये कार्य विधि में पढ़ेंगे अभी। तो ये क्या है, विभक्त वलय। अभी देखिए क्या लिखा है, विभक्त वलय अर्धवृत्ताकार वलय होते हैं। अर्धवृत्ताकार मतलब इधर से और इधर से, जो एक वलय के दो खंड होते हैं। मैंने कहा ना कि एक छल्ले को काट के बनाया जाता है, जैसे कि आपके पास रिंग हो, मान लीजिए, रिंग समझते हैं ना, अब रिंग को बीच से काट दो तो दो वलय निकल आएंगे, समझ गए, दो छल्ले निकल आएंगे, उनको हम लोग कहते हैं विभक्त वलय। विभक्त क्यों कहा? क्योंकि अलग हो गए। अगर विभक्त ना कहें, हम सर्पी कहें तो ऐसे, ठीक, पूरी गोल गोल रिंग, उसे सर्पी वलय कहेंगे, समझ गए। तो देखिए विभक्त वलय अर्धवृत्ताकार वलय होते हैं जो एक वलय के दो खंड होते हैं। आर्मेचर के सिरे विभक्त वलयों से जुड़े होते हैं। ये इंपॉर्टेंट लाइन है। आर्मेचर कौन है? ये आर्मेचर मतलब मेरी कुंडली है, आर्मेचर मतलब कुंडली, ठीक है। तो ये हमने जानबूझ के आर्मेचर लिखा था कि आपको प्रॉब्लम ना हो जब आपके पेपर में कठिन कठिन शब्द आएंगे। तो ये जो आर्मेचर है इसे हम लोग कुंडली कहेंगे, ठीक है। तो इसी कुंडली के जो ये सिरे होते हैं, जैसे कि मान लीजिए आपके ये दोनों सिरे, ये एक वलय इधर से एक वलय इधर से जुड़े होते हैं, समझ गए। यहाँ पे जो सिरा होगा वो क्या होगा, वायर होगा। तो ऐसे करके वायर जुड़ा होता है। क्लियर है इतनी चीज़, ये समझ में आ गया होगा। फिर देखिए ध्यान से सुनिएगा। फिर कह रहे हैं बुश। ये ब्रुश क्या है? ब्रुश जो होता है कार्बन की बनी दो पत्तियां होती हैं, कार्बन की बनी दो पत्तियां होती हैं। और जैसे मान लीजिए ये आपका वलय हो गया, तो ये वलय अगर विभक्त वलय एक का एक हिस्सा है, यहाँ पे बुश वो लगा होता है ऐसे। वो बुश में होता क्या है, बुश में ये वाला पूरा परिपथ जुड़ा होता है। बुश अपना स्थान नहीं बदलते कभी, ये वलय अपना स्थान बदलते रहते हैं। और जो ये वलय होते हैं इन्हीं से वो बुश टच किया रहता है, क्योंकि देखिए अगर ये बुश इससे टच किया रहेगा तो इसमें करंट का फ्लो होता रहेगा, समझ गए। इसलिए बुश लगाया जाता है और बुश में वो वायर जुड़ा रहता है, कौन सा, ये वाला, और ये वाला वायर इसमें जुड़ा होता है, ठीक। तो देखिए ये किससे बने होते हैं, कार्बन। तो ये भी कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि बुश किससे बने होते हैं, तो बुश बने होते हैं कार्बन की दो पत्तियां होती हैं जो विभक्त वलय से जुड़े होते हैं। देखिए ये विभक्त वलय, जो इतना ये हिस्सा आपको दिख रहा है ये ब्लैक वाला, ये विभक्त वलय हो गए। एक एक पॉइंट, एक एक पॉइंट समझना है हमको, हमें रटना नहीं है, ठीक। बस पेपर में आए तो हम पूरा इसको देखकर सब कुछ लिख सकें। संरचना के हाँ क्षेत्र अभी मैं बताऊंगा, एक मिनट में बताऊंगा, पहले देखो। कार्बन की बनी दो पत्तियां होती हैं जो विभक्त वलय से जुड़े होते हैं। फिर कह रहे हैं विद्युत धारा एक बुश से प्रवेश करके दूसरे बुश से निकलती है। अब जैसे ही कुंजी को दबाओगे, जैसे ही कुंजी को दबाओगे इससे बैटरी से धारा निकलेगी और धारा निकलने के बाद इस बुश पे पहुंचेगी, फिर घूमती हुई आएगी और इसके बाद तो हम कह सकते हैं ना कि एक बुश से जाती है दूसरे बुश से आती है। समझ गए? रटना हुआ क्या? रटना तो नहीं हुआ ना। अब देखो, अब मान लो ये डायग्राम किसी का एकदम क्लियर हो, ठीक। क्या हुआ, इधर दो चुंबक बनाए। अगर मान लो पेपर में आप चुंबक नहीं बना पाते हो तो आप बिल्कुल ऐसे बना दो, ये हो गया चुंबक एन और ये हो गया चुंबक एस, बस।
शॉर्ट सा बना के चले आओ अगर आपको प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही हो, है ना, वरना अच्छे से बनाओगे तो अच्छी बात है। कितने पार्ट बताए मैंने? दो चुंबक, एक शक्तिशाली चुंबक है। सबसे कठिन तो कार्यविधि है, वही तो समझना है। ये चुंबक हो गए दो, ठीक। ये कुंडली एक बता दी, चुंबक हो गया, ये शक्तिशाली चुंबक होता है जिसके दो ध्रुव एन और एस होते हैं। फिर कुंडली मैंने बताई, तांबे के तार के बहुत सारे फेरे होते हैं जिसे हम लोग आर्मेचर कहते हैं, समझ गए। फिर क्या बताया मैंने, फिर बताया मैंने विभक्त वलय। विभक्त वलय क्या हुआ, एक वलय के दो जो है खंड होते हैं जिन्हें विभक्त वलय कहते हैं। फिर ये विभक्त वलय क्या होते हैं, ये हमारे जो है आर्मेचर से जुड़े होते हैं, ये बताया। बुश बताया, कार्बन की बनी दो पत्तियां होती हैं, विभक्त वलय इन बुशों से जुड़े होते हैं और बाकी का परिपथ ऐसे जुड़ा होता है। ये नीचे क्या होता है, बैटरी होती है, ये क्या होती है, कुंजी होती है। कितना तो अच्छा है, रटना पड़ा नहीं ना, इसको देख के सब कुछ लिख लोगे ना आप, तो उम्मीद है इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब आप चाहो तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब हम लोग बात करेंगे इसकी कार्यविधि की, कैसे कार्यविधि में क्या-क्या होता है उसकी बात करेंगे। अब हम लोग समझते हैं कि इसकी कार्यविधि क्या होगी। सबसे पहले आप चाहो इसका तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि बाद में आपको प्रॉब्लम ना हो। कार्यविधि ये कैसे कार्य करती है, कुंडली में आखिर ऐसा क्या होता है कि कुंडली लगातार घूमती रहती है, इसे हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिए लिखा है, माना कुंडली ए बी सी डी क्षैतिज स्थिति में है। क्षैतिज स्थिति का मतलब हुआ कि मान लीजिए कि आपको ये कुंडली यहाँ दिख रही है और उसके बाद इधर एक चुंबक ऐसे रखा हुआ है, मतलब पूरा चुंबक है और उसके बीच में रखी गई है कुंडली। तो ये चुंबक का नॉर्थ है और ये साउथ है, इसके बीच में आपने इस कुंडली को रख दिया है। अब ये कुंडली से जो ये चुंबक है इससे चुंबकीय बल रेखाएं निकल रही हैं जो ऐसे जा रही हैं, और ये कुंडली क्या है, ऐसे ही रखी है, तो इसे कहेंगे क्षैतिज स्थिति। अगर ये कुंडली ऐसे हो जाए तो इसे कहेंगे हम ऊर्ध्वाधर स्थिति। तो मतलब कुंडली ए बी सी डी, जो ए बी सी डी आपको दिख रहा है, ये ए बी और सी और डी, ये क्षैतिज स्थिति में है, ठीक। तो माना कुंडली ए बी सी डी क्षैतिज स्थिति में है। जैसे ही कुंजी को दबाएंगे, मतलब हम अपनी की को दबाएंगे, तो मतलब वही है कि जब आपका फैन होता है और फैन में आप की को दबाते हैं तो कौन सी प्रोसेस होती है, वही है मोटर की प्रोसेस, वही समझना है। बस ध्यान में रखिएगा, हम पंखे को चलाना सीख रहे हैं, मतलब कि हम लोग मोटर को कैसे अंदर की प्रोसेस होती है वो सीख रहे हैं, क्या होता है आखिर, ठीक है। तो देखिए, जब कुंजी को दबाया जाता है तब धारा बुश एक्स से प्रवेश करके वाई से वापस आ जाती है। इस जो बुश का नाम मैंने रखा है वो एक्स रखा है, आप बी वन रख सकते हो, बी टू यहाँ रख सकते हो, पर मैंने एक्स और वाई रखा है, ठीक। अब देखिए बी वन, सॉरी, तब धारा बुश एक्स से प्रवेश करके वाई से वापस आ जाती है, एक्स से जाती है घूम के वापस आ जाती है। इतने जाने और आने में कौन सी प्रोसेस हुई यही समझना है, ठीक। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार भुजा बीसी और एडी पर कोई बल नहीं कार्य कर रहा है। इसे हम समझने की कोशिश करें, कोई बल क्यों नहीं कार्य कर रहा है, इस वाली भुजा पर और इस वाली भुजा पर क्यों जो है बल कार्य नहीं कर रहा है, ये समझे पहले।
बल को लिखते हैं एफ से। अब देखिए ये है मेरा बायां हाथ, आपको पता है। अब देखिए धारा जो है वो किधर की, देखिए ये एफ होता है, ये बी होता है और ये आई होता है। अगर ध्यान दीजिएगा, ये जो देखिए ध्यान से, ये क्या है, ये हमारी धारा की दिशा है, ये क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हो गई, और उसके बाद ये क्या है, बल की दिशा है। आप एक फॉर्मूला जानते हैं, आप एक फॉर्मूला जानते हैं, एफ बराबर आई बी एल और साइन थीटा, साइन थीटा, ठीक, मुझसे कुछ और निकला, ए बी सी डी। अगर चुंबकीय क्षेत्र की डायरेक्शन भी इधर की ओर है और बी की डायरेक्शन भी इधर की ओर है, मतलब कहने का ये है कि अगर ये कुंडली ऐसे है, इसमें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भी ऐसे ही है और साथ ही साथ इसमें धारा की दिशा भी देखिए इधर ही की ओर है। इसका मतलब बी और आई की दोनों की डायरेक्शन सेम है। अभी जल्दी मैंने इसका निगमन आपको बताया है। तो दोनों की डायरेक्शन अगर सेम है तो इसका ये मतलब है थीटा का मान जीरो होगा, क्योंकि बी और आई दोनों एक दूसरे के समांतर हैं। ये जो बात मैं आपको बता रहा हूं ये कोई नहीं बताएगा, आपको बता दिया जाएगा कि कुंडली ऐसे घूमती है, ऐसे घूमती है, लेकिन ये आप सोचें कि कुंडली ऐसे को नहीं घूमती, अगर ऐसे घूमे तो फिर क्या होगा, समझिए, कोशिश जय कोशिश कीजिए समझने की। तो I B L sine theta, अगर इस थीटा को देखें तो ये थीटा जीरो होना चाहिए और साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, इसलिए पूरा ये जीरो हो जाएगा और इस पे हमें कोई भी बल नहीं मिलेगा। ठीक इसी प्रकार यहाँ पर भी कोई भी बल नहीं मिलेगा। समझ गए बात को? इसलिए कुंडली की केवल इस भुजा पर बल लगता है और इस भुजा पर ही बल लगता है और कहीं पर बल नहीं लगता है। समझ गए बात को? तो देखिए फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार भुजा BC व AD पर कोई बल नहीं कार्य कर रहा है, क्योंकि ये दोनों भुजाएं चुंबकीय क्षेत्र के समांतर है। ऐसा पूछ लिया जा सकता है कि समांतर में बल कार्य नहीं करेगा, न्यूमेरिकल करेंगे तो और सीखेंगे अच्छे से। फिर देखिए भुजा AB पर नीचे की ओर तथा भुजा CD पर ऊपर की ओर एक बल कार्य करता है। अब मान लीजिए कि अगर ये मेरी क्या है, कुंडली है, अभी इसमें धारा किधर की ओर बह रही है, ये मेरी उंगली कौन है, एफ बी और आई। तो देखिए इसमें ध्यान से देखिएगा, इसको ऐसे देखिए, ठीक ऐसे समझने की कोशिश कीजिए। ये देखिए ये हमारी धारा की डायरेक्शन जो है वो ऊपर की ओर है, धारा हमारी ऊपर की ओर है, चुंबकीय क्षेत्र इधर की ओर है, समझ रहे हैं, चुंबकीय क्षेत्र इधर की ओर है। और मेरा अंगूठा कहाँ है, मेरा अंगूठा इसके पीछे है। देखिए तो इसका मतलब ये है कि बल जो लगेगा वो अंदर की ओर लगेगा। ये भुजा जो ए बी वाली ये है ऐसे जाएगी। देखिए ध्यान से फिर से समझिए, ये क्या है, ऐसे, ठीक, ये धारा ऊपर की ओर जा रही है, चुंबकीय क्षेत्र उधर की ओर है और बल कहाँ लग रहा है, अंदर की ओर लग रहा है। इसका मतलब ये वाला जो ए बी भुजा है वो इधर की ओर जाएगी, तो हम कह सकते हैं अंदर की ओर जाएगी, नीचे की ओर जाएगी। समझिए बात को, नीचे की ओर जाएगी। जबकि अगर हम इसे ध्यान से देखें, इसे देखें, इसमें जो हमारी डायरेक्शन है वो कहाँ है, नीचे की ओर। तो एफ बी और आई ये ऐसे होगा, ठीक ऐसे समझने की कोशिश कीजिए, ऐसे, ठीक। तो अब ऐसे तो हम आपको नहीं दिखा सकते, तो आप समझ रहे होंगे जैसे इसमें मैंने बल लगाया ऐसे, कहाँ गया भाई ये, ऐसे, ठीक ऐसे। ठीक इसी प्रकार से अब इसमें जो इसकी डायरेक्शन कैसी है, उधर की ओर। तो इसका मतलब अगर ये डायरेक्शन इधर की ओर है तो इस पे जो बल लगेगा वो ऊपर की ओर लगेगा। आप यहाँ पे लगा के देख लीजिएगा ऐसे, आपको हम अब कैसे दिखाएं, एफ बी आई, ठीक है, क्योंकि उधर से हमें उल्टे खड़ा होना पड़ेगा। तो इस वजह से आप समझ रहे हो कि, कि इस पे जो बल लगेगा वो अंदर की ओर लगेगा, इस पे जो बल लगेगा वो ऊपर की ओर लगेगा, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार। तो इसका ये मतलब होगा कि कुंडली अब ऐसे घूमेगी, जैसे अब कुंडली का एक चक्कर का पूरा होगा, ये कुंडली घूमी, ये आधा चक्कर हो गया। एक चक्कर कब होगा, जब ये पूरा हिस्सा आपको फिर ऐसे ही दिख जाए। तो जब आधा चक्कर पूरा हो गया तो आप देखो जरा डायरेक्शन बदल गई। क्यों डायरेक्शन बदल गई? क्योंकि विभक्त वलय अब घूम गए, ठीक। आधे चक्कर में क्या हुआ, ए से लेकर बी की ओर ए बी सी डी बह रही थी धारा। तो जो ऐसे धारा बह रही थी तो ये वाला हिस्सा ऐसे जा रहा था। जब ये धारा ऐसे हुई तो इसका ये मतलब हुआ कि अब डायरेक्शन चेंज हो गई। अब फिर से दिमाग लगाइए कि ये देखिए मेरी बी उंगली, ये आई है और ये एफ है, इस तरह देखिए फिर से। अब ये देखिए ध्यान से, इसमें आप समझ जाओगे, इसमें जो है धारा ऊपर की ओर बह रही है, चुंबकीय क्षेत्र जो है इधर से इधर की ओर जा रहा है, तो इसका मतलब बल जो है वो अंदर की ओर लगेगा, सीडी पे अंदर की ओर लगेगा, ठीक, समझ गए बात को। तो देखिए ध्यान से, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार भुजा बीसी व एडी पर कोई बल कार्य नहीं करता, लेकिन भुजा एबी पर नीचे की ओर जाएगा, तभी तो भुजा अंदर की ओर ऐसे जाएगी, और भुजा सीडी पर ऊपर की ओर एक बल कार्य करता है। इस ये अंदर की ओर जाएगा, ये ऊपर की ओर आएगा। यह बल कुंडली को वामावर्त मतलब एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाने का प्रयास करेगा। जब कुंडली आधे चक्कर को पूरा कर लेती है तब विभक्त वलय अपना स्थान बदल देते हैं। देखिए ये विभक्त वलय हैं। अब जब कुंडली ऐसे थी, आधा चक्कर इसका पूरा हो गया, तो इसकी देखिए डायरेक्शन चेंज हो गई। कैसे डायरेक्शन चेंज हो गई? क्योंकि अभी ए बी सी डी थी डायरेक्शन, अब क्या हो गई, B D C B A हो गई। बदल गई कि नहीं बदल गई? तो वही मैंने लिखा है, जब कुंडली आधे चक्कर को पूरा कर लेती है तो विभक्त वलय अपना स्थान बदल लेते हैं। अब क्या होगा, कुंडली में जो ये सी डी भुजा है इसमें नीचे की ओर बल लगेगा, मतलब ये अंदर की ओर ऐसे जाएगी और ए बी ऊपर की ओर आएगा। देखिए ए बी ऊपर की ओर आएगा, ऐसे बना के आप सीख सकते हो। तो अब सी डी भुजा पर नीचे की ओर बल लगेगा, तो इसलिए पीछे की ओर, नीचे मतलब पीछा, पीछे समझ लीजिए आप, तथा ए बी पर ऊपर की ओर एक बल कार्य करेगा। इससे पता चलता है कि कुंडली जो है, यहां पर लिख देते हैं, कुंडली सदैव कुंडली सदैव वामावर्त दिशा में घूमती रहती है। अगर ऐसा नहीं होता तो फिर कुंडली ऐसे घूमती, ऐसे घूमती, ऐसे घूमती, ऐसे घूमती। लेकिन जब डायरेक्शन चेंज हो गई, विभक्त वलय ने अपना रोल अदा कर दिया, कुंडली को एक ही तरफ घुमाए रखा। अगर ये सर्पी वलय होता तो ऐसा नहीं होता। फिर देखिए ध्यान से, कुंडली घूमती रहती है। अब हमें इसका उपयोग देखना है। तो उम्मीद है पूरा आपको इतना समझ में आया होगा, कार्यविधि आपको पूरी समझ में आई होगी। अब देखिए हुआ क्या, एक बार फिर से समझते हैं, सिर्फ एक मिनट लगेगा। क्या मैंने बताया कि जब हम लोग कुंजी को दबाते हैं, ठीक, बीसी और रटना नहीं पड़ेगा, बीसी और एडी पर बल कार्य नहीं करता है। लेकिन फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार भुजा एबी जो है वो अंदर की ओर जाने का प्रयास करती है और सीडी ऊपर की ओर आने का प्रयास करती है, समझ रहे हैं। फिर ऐसा होगा क्या, फिर अब ये पलट गए, इसका मतलब ये प्रयास कर रहा था अंदर की ओर जाने का और ये ऊपर की ओर, लेकिन आधा चक्कर जैसे ही पूरा हुआ, अब ये सीडी अंदर की ओर जाएगा और एबी ऊपर की ओर जाएगा। अब यही प्रोसेस लगातार चलती रहेगी और कुंडली घूमती रहेगी। समझ गए आपको ये पूरी बात समझ में आ गई होगी। पेपर में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि कुंडली की जो ये वाली भुजाएं होती हैं ये क्या होता है, इसमें आपको ये बताना होगा कि ये क्यों नहीं घूमती। अगर ऐसा होता तो कुंडली ऐसे ऐसे घूमने लगती, ठीक है, क्योंकि इसलिए नहीं घूमती क्योंकि यहाँ पे मैंने बताया I B L sine theta और साइन की जो थीटा की वैल्यू होती है वो जीरो होती है। आई बात समझ में, ठीक, इतनी बात क्लियर। अब इसका उपयोग देख लो। आटा चक्की वाली जो आटा की चक्की होती है उसमें उपयोग जो है इसका उपयोग होता है, गाड़ियों में इसका उपयोग होता है, मिक्सर में इसका उपयोग होता है, पंखे में इसका उपयोग होता है, घरेलू जितने भी उपकरण हैं जो भी बिजली से चलते हैं, जिनमें भी मोटर लगती है, उनमें सबका इनका उपयोग होगा, है ना। अब रही बात उस क्वेश्चन की जो आपसे 2020 में पूछा गया है, विद्युत मोटर की गति को कैसे बढ़ाया जा सकता है। सात नंबर का क्वेश्चन आया था 2020 और 19 में, लास्ट में दो नंबर में इसे ऐड कर दिया था और बच्चे फंस गए होंगे क्योंकि इसे नहीं बता पाए होंगे। अब हम इसका आंसर आपको देते हैं, किस प्रकार से गति को बढ़ाया जा सकता है। तो मान लो इस बैटरी को आप बड़े पावर वाली बैटरी रख दो, जैसे कि घर में होता है कभी-कभी लाइट डीम आती है तो पंखा धीरे धीरे गोल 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 घुमा करता है, है ना। और कभी-कभी क्या होता है लाइट तेज से ज़्यादा आती है और पंखा गन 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 बहुत तेज़ी से घूमता है। इसका मतलब यह है कि धारा को बढ़ा दो। इसका मतलब है पहला पॉइंट कि धारा को बढ़ाकर, धारा को बढ़ाकर या धारा के मान को बढ़ाकर, पूरा सेंटेंस लिख ली, लिखिएगा, धारा के मान को बढ़ाकर।
दूसरा समझिए, अगर हम इन चुंबक को बढ़ा दें, चुंबकीय क्षेत्र ज़्यादा कर दें, तो इसका फिर मतलब होगा कि जब चुंबकीय क्षेत्र को ज़्यादा कर देंगे तो इस पे बल ज़्यादा लगेगा। और आपको अगर कुछ भी याद ना आए तो आप फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, F बराबर आई बी एल और साइन और थीटा। ठीक, इतनी बात समझ आई। तो आई क्या होती है? धारा, धारा को बढ़ाकर, चुंबकीय क्षेत्र को बढ़ाकर और एल को बढ़ाकर। एल क्या होता है? तार के फेरों की जो संख्या होती है उन्हें एन से कहते हैं, एन से लिखते हैं। लेकिन एल क्या है? तार को बढ़ाकर। अब तार क्या है? जितना लंबा तार होगा उतने तो ज़्यादा फेरे होंगे ना, तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं धारा को बढ़ाकर। फिर क्या, बी को बढ़ाकर, इसका मतलब चुंबकीय क्षेत्र को बढ़ाकर, चुंबकीय क्षेत्र को बढ़ाकर, या हम कह सकते हैं चुंबक को शक्तिशाली बनाकर, ये लिख सकते हो। दो पॉइंट हो गए। तीसरा पॉइंट देखिए, ठीक, ये हम कह सकते हैं कुंडली, कुंडली का क्षेत्रफल बढ़ाकर। चार पॉइंट हम आपको बताएंगे, क्षेत्रफल बढ़ाकर। ठीक, समझ में आई बात? कुंडली को ज्यादा क्षेत्रफल वाली बना दो। चौथा पॉइंट, ठीक, चौथा पॉइंट, फेरों की संख्या बढ़ाकर, वही एल बढ़ा दो, मतलब फेरों की संख्या, एल नहीं वो एन होता है, जब एल बढ़ाओगे तभी तो एन बढ़ेगा, फेरों की संख्या को बढ़ाकर। तो चार पॉइंट आपको लिखने थे, मिनिमम आप दो लिखकर आ सकते थे। तो इसका आंसर भी मैंने आपको बता दिया कि धारा को बढ़ाकर, कुंडली का क्षेत्रफल बढ़ाकर, चुंबकीय क्षेत्र को बढ़ाकर और फेरों की संख्या बढ़ाकर। ठीक, अब जो है एक मिनट लगेगा, हम इस पूरे डायग्राम को आपको स्वयं बनाकर दिखा देते हैं। अभी तक तो क्या था कि आप इसको छाप रहे थे, अब हम पूरा बनाकर दिखाएंगे आपको कि कैसे आपको एग्ज़ाम में बनाना है। ठीक है, इतना ध्यान में रखिएगा कि जितनी भी चीज़ें होंगी वो सारी की सारी बहुत अच्छे से हम आपको बताएंगे, इसलिए डायग्राम आपको जो बनाना होता है उसकी प्रैक्टिस ज़रूरी होती है। देखिए, सबसे पहले आपको दो चुंबक बनाने हैं, तो दो चुंबक ऐसे आपको बना देने हैं। ठीक, आप इनको शॉर्ट में ऐसे ही बना के चले आ सकते हो जैसे मैंने आपको यहाँ पर बना के दिखाया। ठीक, ऐसे हो गया। फिर उसके बाद ये ऐसे हो गया। दूसरा देखिए, ऐसे, ऐसे, ऐसे और ऐसे। ठीक है, ऐसे जैसे मैं बना रहा हूँ आप ऐसे ही बना के आ सकते हो। ठीक, ये चुंबक हो गया, ये एन हो गया, ये एस हो गया। ठीक, इसमें आप इसको ऐसे थोड़ा सा चाहो तो सेटिंग कर सकते हो कुछ भी, और अगर ना हो तो मैंने बताया बस एक तरफ ऐसे दूसरी तरफ ऐसे करके चले आओ, वो भी सही होगा। एन एस लिख दो बस। ठीक, अब इसके बीच में एक कुंडली को रखो, देखो आपको डायग्राम बनाने में प्रॉब्लम ना हो। ठीक, एक कुंडली को ऐसे बीच में रखो। ठीक, ये कुंडली हो गई। आप थोड़ा सा इसको और पतला कर सकते हो, ऐसे कुंडली को बीच में रखो। ठीक, ऐसे।
ये कुंडली हो गई। अब उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको बनाना है विभक्त वलय। अब विभक्त वलय बनाने का तरीका देखिएगा, ऐसे लाइन खींची, ऐसे लाइन खींची, इधर और इधर, ठीक। उसके बाद बीच से देखिए ऐसे करके ऐसे कर दिया, ठीक। उसके बाद इसको ज्वाइन किया, इधर किया। ये लास्ट में मैंने सोचा आपको बता दूं, अगर आप देखना पसंद करो तो अच्छी बात है और नहीं पसंद करो तो फिर कोई बात नहीं है ना। इस तरीके से आपको विभक्त वलय को बना देना है, ठीक। इधर जो और मैंने क्या जोड़ा है, ये बुश हो गया। इस विभक्त वलय का नाम पी और क्यू हो गया, इसका नाम एक्स और वाई हो गया, समझ गए। उसके बाद इसे ऐसे ज्वाइन करना है, ऐसे करना है, ऐसे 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 और ऐसे, ठीक, पूरा ज्वाइन कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पे आपको एक बैटरी लगानी है। बैटरी कैसे लगाओगे आप, बड़ी लाइन फिर छोटी, फिर उसके बाद बड़ी लाइन, फिर उसके बाद छोटी। ये पता है छोटे वाला निगेटिव और बड़ी वाला पॉजिटिव। अब धारा पॉजिटिव से निकलेगी इसलिए इधर से निकलेगी, उधर से वापस आएगी, सो ये वापस आके इधर से हो गई। अब आप चाहो यहाँ पर तो एक कुंजी लगा सकते हो, कुंजी, और चाहो तो एमीटर भी लगा सकते हो। अगर आप चाहो तो इस पर एक एमीटर लगा सकते हो। ऐसे एमीटर हो गया, ये एमीटर का पॉजिटिव सिरा और ये निगेटिव सिरा, ठीक, समझ गए। अब इसमें डायरेक्शन को बनाना है, देखिए इधर डायरेक्शन, इधर से धारा गई, इधर से गई, इधर, इधर और इधर वापस आके ये वापस चलिए। अभी एक्सल भी बनाएंगे इसमें हम। अब ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी और ये हो गया डी, ठीक। अब इसके बीच में एक एक्सल बनाना है, रॉड जिसे हम लोग कहेंगे, ऐसे, उसके बाद ऐसे ऐसे, और इस तरीके से हमने इसमें एक बीच में रॉड बना दी। समझ गए बात को। अब ये जो है इसको आप लिख सकते हो कि ये क्या है, एक एक्सल है, ठीक है, या कह सकते हो आप धुरी, है ना, धुरे कह सकते हो, ठीक। इतनी बात समझ आ गई। ये आपका क्या हो गया, चुंबक हो गया। ये चुंबक का कौन सा ध्रुव हो गया, उत्तरी ध्रुव हो गया। ये आपका कौन सा ध्रुव हो गया, दक्षिणी ध्रुव हो गया। अभी आपने देखा था कि अब मैंने डायग्राम में एक बीच में ऐसे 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 करके एक लाइन खींची थी, तो वो घूमने की डायरेक्शन थी, वो ऐसे घूमती है कुंडली, इसलिए हमने ऐसे करके बना दिया था कि ऐसे घूमेगी, ऐसे घूमेगी। उम्मीद है पूरा डायग्राम आपको समझ में आया होगा कि कैसे मैंने बनाया है। कुछ अभी इसमें रह नहीं गया, बिल्कुल जैसा डायग्राम वहाँ था वैसे ही मैंने यहाँ पर बनाया है। उम्मीद है पूरा समझ में आया होगा। जो इस तरीके का मैंने ये बनाया है, इसमें डायरेक्शन को दिखाया है, ऐसे भी आप बना के अच्छे से समझ सकते हो। उम्मीद है पूरा समझ में आया होगा, पूरा टॉपिक अच्छे से समझ में आया होगा। तो अगर वीडियो ल-, अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, आप लोगों के लिए ही ये सब कुछ हो रहा है और फिलहाल अच्छा देने की कोशिश की है मैंने, और कहीं अगर कोई कमी रह गई है तो आप कमेंट करके बता सकते हो। हम भी सीख रहे हैं, आप भी सीख रहे हैं और साथ ही साथ आप अपने बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं। चलिए अभी हम लोग ख़त्म करेंगे इस क्लास को, अगली क्लास में हम लोग मिलेंगे विद्युत जनित के साथ। धन्यवाद।